Namskar kisan साथियों, मालवा की खेती यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। किसान साथियों, इस वीडियो में बात करेंगे अफीम की फसल में फूल आने पर कौन सी दवाई का स्प्रे करें, खास करके downy mildew रोग के लिए, ताकि यह बीमारी हमारी फसल में जो डोड़े आने वाले हैं उस पर ना लगे। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिएगा और यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जैसा कि किसान भाई आप जानते हैं कि downy mildew यानी काली मस्सी अफीम की फसल का मुख्य रोग है और बहुत ही खतरनाक रोग है, क्योंकि इस रोग में पत्तियां नीचे से सूखती हुई ऊपर की तरफ आती हैं और यदि इस रोग को कंट्रोल नहीं किया तो पूरा पौधा सूख जाता है और जो डोडा होता है वो भी सूख जाता है। कुल मिलाकर हमें बहुत नुकसान उठाना पड़ता है इस रोग से। यह रोग शुरुआत अवस्था से ही, यानी जब फसल बीस से पच्चीस दिन की होती है उस समय से ही अपना असर दिखाना शुरू कर देता है, जो हमारी फसल की परिपक्वता अवधि तक दिखाई पड़ता है। जैसे ही मौसम में नमी आ जाती है या बारिश हो जाती है या आकाश में बादल छा जाते हैं तो यह रोग और तीव्रता से हमारी फसल में फैलने लगता है। तो किसान भाइयों, इस रोग को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। किसी भी अवस्था में यह रोग आपके पौधे की पांचवी पत्ती से ऊपर नहीं जाना चाहिए। तो किसान भाइयों, आपकी फसल में इस अवस्था में आप तीसरा या चौथा स्प्रे करते होंगे। जब फूल अवस्था आ जाती है उस समय हमें कौन सा fungicide का यूज करना चाहिए था, उससे हमें क्या फ़ायदे होते हैं, सभी कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा यदि आपको पसंद आए तो, और अन्य दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो किसान भाइयों, इस फूल और कली की अवस्था में हम जिस fungicide के बारे में बात कर रहे हैं वो है बायर कंपनी का प्रोफाइलर। किसान साथियों, प्रोफाइलर fungicide में दो टेक्निकल हैं जिनके नाम आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे। जो पहला जो टेक्निकल है ये आपके अफीम की फसल में जो downy mildew रोग लगता है उस फंगस के जो बीजाणु होते हैं उनको समाप्त कर देता है और साथ ही साथ नए बीजाणु जो पैदा होने वाले फंगस के उनको रोक देता है। और दूसरा जो टेक्निकल है यह आपकी फसल में downy mildew को तेज़ी से कंट्रोल करता है, क्योंकि यह एक सिस्टमेटिक fungicide है तो आपके पौधे के हर एक उस हिस्से में समा जाता है जिसमें जहाँ भी इस downy mildew के बीजाणु होते हैं उनको समाप्त कर देता है। साथ ही साथ प्रोफाइलर एक टॉनिक के रूप में भी हम यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि यह हमारे पौधों में इस downy mildew रोग से लड़ने की प्रतिरोधात्मक क्षमता बढ़ा देता है।
downy mildew को रोग को रोकने के साथ ही साथ यह fungicide root rot, collar rot जैसी बीमारियों को भी नियंत्रित करता है।
अभी तक इस fungicide के प्रतिरोध में किसी भी कवक में यानी फंगस में प्रतिरोधात्मक क्षमता विकसित नहीं हुई है, यानी इस fungicide के प्रयोग से कवक को निश्चित रूप से खत्म होना ही पड़ेगा, क्योंकि इससे अभी तक कोई फफूंद मुकाबला नहीं कर पाई। fungicide बहुत ही बेस्ट है, क्योंकि यदि फूल खिल भी गई है हमारे अफीम के फसल में तो इस fungicide के इस्तेमाल से हमारे जो फूल में जो परागकण होते हैं उनको कोई नुकसान नहीं पहुंचता है। खासकर ये इसी स्टेज के लिए बनाया गया है, यानी फ्लावरिंग स्टेज के लिए। तो किसान साथियों, अभी तक आपने इसका प्रयोग नहीं किया है तो एक बार इसका प्रयोग जरूर करें, क्योंकि यह एक लंबे समय तक हमें इस बीमारी से नियंत्रण देता है हमारी फसल के लिए। फ्लावरिंग स्टेज पे यदि आपने downy mildew का पूरी तरह से नियंत्रण कर लिया है तो यह बीमारी हमारी जो फसल के जो डोडे आने वाले हैं उस पर नहीं आएगी और हमें उसमें चीरा लगाने की बेहतर संख्या मिलेगी। क्योंकि किसान भाइयों, यह रोग पौधे को बहुत जल्दी सुखा देता है, क्योंकि धीरे धीरे पत्तियां पीली पड़ जाती है, फिर प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होती है, जिस कारण पौधा जल्दी परिपक्व हो जाता है। तो किसान भाइयों, इस fungicide के साथ आप एक और एक्स्ट्रा fungicide जो कि एंट्रोकोल बायर कंपनी का आता है वो भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जो ये प्रोफाइलर है ये एक सिस्टमेटिक fungicide है और जो एंट्रोकोल है वो एक कॉन्टैक्ट fungicide है। यह fungicide यानी प्रोफा प्रोफाइलर आपके पौधे की अंदर से सुरक्षा करेगा और जो एंट्रोकोल है वो बाहर से सुरक्षा करेगा। दोनों तरफ से जब हमारे पौधे को इस बीमारी से सुरक्षा मिलेगी तो निश्चित रूप से हमारा पौधा स्वस्थ रहेगा। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में बस इतनी ही जानकारी थी। उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आएगी और यदि पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक भी करें और वीडियो को अन्य दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। फिर मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक बने रहिएगा हमारे साथ मालवा की खेती यूट्यूब चैनल पे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।